नमस्कार। फाउंडेशन ऑफ सोशलॉजिकल थॉट, समाजशास्त्रीय चिंतन की आधारशिलाएं। मैं Meenu Walter, समाजशास्त्र विभाग से, SPC.Goverment College Ajmer. मैं आज आपको पढ़ा रही हूँ समाजशास्त्रीय चिंतन की आधारशिलाएं। उसमें पिछले कुछ समय से हम पढ़ रहे हैं Auguste Comte. कॉम्ट उनके law of three stages. Auguste Comte के बारे में इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा था उनका इंट्रोडक्शन कि Auguste Comte कौन थे, उन्होंने किस तरह से एक व्यवस्थित विज्ञान के रूप में समाजशास्त्र को विकसित किया, जो एक फ्रांसीसी दार्शनिक थे, और उन्होंने समाजशास्त्र को सर्वप्रथम सामाजिक घटनाओं के लिए के अध्ययन हेतु वैज्ञानिक विधि का प्रयोग, अवलोकन, परीक्षण और वर्गीकरण को सामाजिक घटनाओं के पद्धति का उन्होंने एक अंग बनाया। उसी के बाद हमने देखा Auguste Comte का लाइफ स्केच एंड उनके जो वर्क्स थे, उन्हों-, उन्होंने जो पुस्तकें लिखी थी उनके बारे में हमने पढ़ा कि उनका जन्म फ्रांस में हुआ और उन्होंने किस तरह से अपना अध्ययन, अध्ययन शुरू किया। उसी कड़ी को हम आगे बढ़ाते हुए आज हम इसका फर्स्ट पार्ट पढ़ रहे हैं, लॉ ऑफ थ्री स्टेजेस का। 1822 में Auguste Comte केवल 24 इयर्स के थे, केवल 24 वर्ष के थे। तब उन्होंने तीन नियमों के स्तर नियम को प्रतिपादित किया। हम इनके जीवन चित्रण में हमने देखा ही है कि इनमें दो विलक्षण गुण थे जो इनमें बचपन से ही थे। एक तो वे प्रखर बुद्धि और प्रतिभा के धनी थे और दूसरे वे समस्त स्थापित सत्ता के विरोधी थे। क्योंकि वह प्रखर बुद्धि एवं प्रतिभा के धनी थे, उन्होंने 24 वर्ष की अल्प आयु में ही तीन स्तरों के नियमों का प्रतिपादन किया, जिसका सामाजिक विचारधारा के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण योगदान है। मानव के बौद्धिक विकास को का अध्ययन करने में हमें यह पता चलता है कि इस क्रम विकास के तीन स्तर रहे हैं। पहला स्तर उन्होंने बताया थियोलॉजिकल स्तर, दूसरा मेटाफिजिकल स्टेज, तीसरा पॉजिटिव स्तर स्टेज। धार्मिक स्तर, तात्विक स्तर और प्रत्यक्ष स्तर। कॉम्ट ने लिखा था कि सभी समाजों में, सभी युगों में मानव के बौद्धिक विकास का अध्ययन करने से उस महान आधारभूत नियम का पता चलता है जिसके अधीन मनुष्य की बुद्धि आवश्यक रूप से होती है और जिसका एक ठोस प्रमाण हमारे संगठन के तथ्यों तथा हमारे ऐतिहासिक अनुभवों दोनों में विद्यमान होता है। यह नियम इस प्रकार है कि हमारी प्रत्येक प्रमुख अवधारणा, हमारे ज्ञान की प्रत्येक शाखा एक के बाद एक तीन विभिन्न सैद्धांतिक दशाओं से होकर गुजरती है। अगर हम बात करें धार्मिक अवस्था की, धार्मिक स्तर की, तो धार्मिक स्तर में सृष्टि की आवश्यक प्रकृति को खोज करने में प्राकृतिक घटनाओं के घटित होने के सर्वप्रमुख तथा अंतिम कारणों, जिसमें हम देखते हैं उत्पत्ति तथा उद्देश्य को जानने का प्रयत्न में मनुष्य यह मान लेता है कि समस्त घटनाएँ अलौकिक प्राणियों की तत्कालिक क्रियाओं का ही परिणाम है। यह उन्होंने थियोलॉजिकल स्टेज की बात करी थी। दूसरा बात हम करते हैं कि तात्विक स्तर या मेटाफिजिकल स्टेज में जो कि प्रथम अवस्था का एक संशोधन मात्र है।
मनुष्य का मस्तिष्क यह मान लेता है कि अलौकिक प्राणी नहीं बल्कि अमूर्त शक्तियाँ जो कि सभी जीवों में अंतर्निहित होती हैं, समस्त घटनाओं को उत्पन्न करती हैं। इस स्तर में जैसे हमने देखा कि पहले जो धार्मिक स्तर था, धार्मिक स्तर में हमने यह देखा कि मनुष्य ये मान लेता था कि जो भी घटनाएँ घटित होती हैं उसके पीछे अलौकिक प्राणियों की तत्कालिक क्रियाओं का परिणाम है। लेकिन जैसे ही हम सेकंड स्टेज पे आए, उसमें प्रथम जो अवस्था था उसका संशोधन मात्र था। पहले हम देखते थे कि अलौकिक प्राणियों की तत्कालिक क्रियाओं का परिणाम है, तो वहीं हमने माना कि अलौकिक प्राणी नहीं बल्कि अमूर्त शक्तियाँ जो कि सभी जीवों में अंतर्निहित हैं और समस्त घटनाओं को वो उत्पन्न करती हैं। अब हम बात करते हैं पॉजिटिव स्तर स्टेज की, प्रत्यक्ष स्तर की। यह अंतिम या प्रत्यक्ष अवस्था में जो मनुष्य का मस्तिष्क निरपेक्ष धारणाओं, विश्व और उत्पत्ति और लक्ष्य तथा घटनाओं के कारणों की व्यर्थ खोज को त्याग देता है। यानी ये अवस्था में जो निरपेक्ष धारणाएँ किस तरह से उत्पत्ति हुई, किस कारणों से घटनाओं के कारणों का जो है उनको त्याग देता है और उनके नियमों के अर्थात उनके अनुक्रम तथा समरूपता के विचारों के संबंध में संबंध के अध्ययन में लग जाता है और सम्मिलित रूप में तर्क तथा निरीक्षण इस ज्ञान का साधन है। जैसे हम देखते हैं कि तथ्यों की व्याख्या इस कथन से जो कुछ आज हम समझते हैं वह केवल सामान्य तथ्यों के बीच संबंध की स्थापना मात्र है। इन सामान्य तथ्यों की संख्या विज्ञान की प्रगति के साथ साथ निरंतर घटती चली जाती है। तो इस तरह से हमने देखा कि लॉ Of Three Stages में theological, metaphysical, positive stage stage में कॉम्ट ने किस तरह से इन तीन स्तरों की व्याख्या की थी। Thanks, have a nice day.